नितिष चाचा का नाम पहले नितिष चाचा रखा गया फिर पल्टुराम रखा गया अब इनका नाम महा पल्टुराम हो गया अब इनका घर वापसी है अब इनका कुछ नहीं होने वाला है जो हमारे नितिष चाचा है वो आलू है वो बैगन के साथ भी अच्छे लगते हैं म पटना में भयंकर ठंड के बीच राजनीती में गर्मा हटा गई है कयासों का बजार गर्म है राजनीती सरक कही जाने वाली वीर्चंद पटेल में चाय की सुस्की ले रहे हैं लोगों का जोस भी हाई है बीज़पी ऑफिस से लेकर जड़्यू का रियाले तक कयासों का दोर जारी है मौझूदा राजनीती की स्थिती को देखते हुए हर पहलू पर लोग विचार बिमर्ज करते हुए दिखाई दे रहे हैं ऐसे में जब हमने इन लोगों से इनका विचार जाना तो सबका यही कहन था कि यह बिहार में पहली बार थोड़ी हो रहा है आप देख रहे हैं जैसे चाय दुकान पर जैसे चूरा छना रहा है बस आज साम तक जो गर्मिया जो महौल है मौसम भी बहुत गर्माहट आ गया है और चूरा खाके हम लोग साम तक या कल तक आप कुछ अच्छा बिहार देखिएगा और बदलाओ यहां निस्टी तौड पर होने जा रहे हैं सुसासन की सरकार बनने जा रही है फिर से फिर से एक बार पार आप मेरे निकलना भी मुश्किल लग रहा था बाइक से चलना भी मुश्किल रहता चलते चलते मोबाईल छीन लेता था था ता सब इसके अगर उनको आजनीति में रहना है और सभाइब करना है तो बिना भाजपा और बिना भागवा के साथ हुए अब बिहार में जो देश का जो अभी मन बना लिया है नहीं मुम्किन है और नहीं है इसलिए आना ही आना है उनको और वो कहीं नहीं जा सकते। कि झंडा कर देखें जंडा का कलर में सबसे पहला कोन होता है भगवा और सबसे निचला रंग कौन सा होता है खाड़ा तो भगवा आप समझ यह की बीजे पी है और जो हरा रंग है वह आप उसको आरजटी मान लीजिए एक्जामपल उदारन के तौर पर और बीज का जो यह दोनों के बीच में एक मतलब पडिवर्तन के तौर पर रहता है और दोनों में सम्मलित और समाहित रहता है राजनीती के ऐसी चीज है जो कभी कुछ भी हो सकता है जद्रिव का पेट मिला हुआ है नितिष चाचा का नाम पहले नितिष चाचा रखा गया फिर पॉल्टुराम रखा गया अब इनका नाम महा पॉल्टुराम हो गया अब इनका घर वापसी है अब इनका कुछ नहीं होने वाला है रही बात इलेक्शन की तो दोहजार पचीश म लगते हैं टमाटर के साथ अच्छा लगते हैं वह ऐसे इंसान है बिहार के लिए जो कोई भी सब्जी इंकम्प्लीट है उनके बगए बैगन के साथ बरी मिला जिए उसमें भी आलू चाहिए आपको वह बैंडिंग एलिमेंट तो उनका पुना घर वात्ती हो रहा है तो जब स्वाइब करेंगे सिंपल वाद अब जो स्रीयाम चाहे था वह हुआ है सबसे पर्ले बिहार से श्रू हो गया है भी राम राज आएगा हाँ आहीगेए आज चल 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 रही आने वाला है आपको क्या लगता है कि हर कोई हर कोई बीजेपी को सपोर्ट करें करेंगा चाहिए आप करे चाहे हम करे चाहे कोई वो करना ही करना है और इससे क्या होगा कि जद्यू का अस्तित्र मीट जाएगा चाली सीट है यहाँ पर चाली सीट में चाली सीट बीजेपी के खाते में गिर जाएगे तो कम से कम जद्यू बहुत अच्छा काम कर रहा है कि वहाँ से गटबंदन तोड़कर और वो एंडिये के साथ गटबंदन करके अपना भविस्ति को सही जगर पे रख रहा है नहीं तो पता चलेगा कि जद्यू के खाते में एक भी सीट ना आया MP का और उसके बाद आपको पता है क्या होना है